हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो से जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं vocationalisation of secondary education in India. देखो, जब हम लोग बात करते हैं ना वोकेशनलाइजेशन का मतलब क्या होता है, सबसे पहली बात तो जब आप कोई चीज़ पढ़ते हो उस पढ़ाई से अगर आप अपनी जनरेट कर सको जॉब या आप अपने स्किल्स को इतना अपडेट कर सको कि आप जॉब कर पाओ, ऐसे में हम उसको वोकेशनलाइजेशन बोलते हैं। Vocationalize, uh, sorry, vocationalization of secondary education in India means education and the study of technologies and related science. यानी आप ऐसी चीज़ों की पढ़ाई करो, ऐसी चीज़ों की स्टडी करो जो बेसिकली साइंस से रिलेटेड है और इससे आपको हेल्प हो प्रैक्टिकल स्किल्स एक्वायर करने में, एटीट्यूड एक्वायर करने में, नॉलेज लेने में, अंडरस्टैंड करने में, और उसके अलावा आप अलग-अलग सेक्टर्स जो हैं इकोनॉमिक एंड सोशल लाइफ के उसको समझ पाओ। मैं आपको एक सिंपल सी बात बताती हूँ। सपोज एक पर्सन है जिसने पढ़ लिया कि ज्योग्राफी में ये ये चीज़ें हैं, ऐसे ऐसे होता है, अर्थ है, ये है, ठीक है, उसने पढ़ लिया बट वो इस नॉलेज को कहीं यूज़ नहीं कर पा रहा। फिर एक मैकेनिकल इंजीनियर है जिसने ऐसा एक कोर्स कर लिया एक साल का कि वो जितने भी you know, अ, कुछ डिवाइसेस हैं या फिर कुछ ऐसा काम कर पा रहा है कि उसके पास अब स्किल्स ऐसे हैं कि वो इन चीज़ों को ठीक कर सकता है। तो यहाँ पे इसको हम बोल सकते हैं, मतलब ये बहुत छोटा एग्जाम्पल है बट आपको समझाने के लिए है कि यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वोकेशनलाइजेशन हो गया एजुकेशन का, कि आपको वो जो स्किल्स आप एक्वायर करोगे वो फ्यूचर में काम आएंगे आपके जॉब प्रोस्पेक्ट के केसेस में, ठीक है। यूनेस्को ने डिफाइन किया है vocational education as education action to prepare for work and active life, यानी ऐसी एजुकेशन जो आपको काम के लिए और एक्टिव लाइफ के लिए प्रिपेयर करती है। Such education should only aim at training young people to practice a given trade or profession. इस एजुकेशन में क्या होता है ना, हम कोशिश करते हैं कि यंग पीपल को ट्रेन करें और प्रैक्टिस, मतलब इस तरह से कि उनका प्रोफेशन में उनको फ़ायदा हो, उनको हम डिफरेंट डिफरेंट जॉब्स में अडप्ट करवाने में हेल्प कर सके। मतलब सपोज कोई पर्सन है जो जॉब कर रहा है, हम उसको बेटर बना सके उसके काम में, या अगर वो किसी नए कल्चर में जाता है तो वो अकॉर्डिंगली अडप्ट कर सके, ठीक है। उनकी जो कैपेसिटीज़ हैं उसको कंटिन्यूसली डेवलप करना और उसके अलावा नए नए मेथड से उनको कंडीशन ऐसी प्रोवाइड करना कि वो इम्प्रूवमेंट करते रहें। So vocationalization is something, very short में बताती हूँ, बहुत सिंपल लैंग्वेज में, कि किसी भी पर्सन को आप प्रिपेयर कर रहे हो और उसको ऐसी ऐसी एजुकेशन दे रहे हो कि वो जॉब के लिए, फ्यूचर के लिए, वर्क के लिए फाइनली तैयार हो रहा है। इंडिया में लोग ऐसी बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे वो रूरल एरियाज में जाके सेटल नहीं होना चाहते हैं, ठीक है। मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ। नाउ अब क्यों नहीं होना चाहते? Because वहाँ पे इतनी फैसिलिटीज़ नहीं है, वहाँ पे इतनी क्वालिटी ऑफ लाइफ नहीं है, तो they avoid. उनको अगर आप ऑप्शन दोगे वो शहरों में रहेंगे, ठीक है, सबके साथ है, and it is not wrong. अगर आप अपने बारे में सोच रहे हो तो it is correct.
नाउ यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, अगर हम ऐसी चीज़ों को इम्प्रूव कर दें, हम इस एजुकेशन को यूज़ करके जो गांव के लोग हैं और ऐसी चीज़ों को एजुकेशन इस तरह से देख के उस हर चीज़ को वोकेशनलाइजेशन बना दें और ऐसे एग्रीकल्चर रिसोर्सेज डेवलप करें, ट्रैक्टर की सर्विसिंग, ट्यूबवेल्स कैसे करने हैं, छोटे-छोटे you know जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होते हैं वो कैसे फटाफट डेवलप करने हैं। अगर लोगों के अंदर ये स्किल्स आ गए तो वो दूसरों पे डिपेंडेंट नहीं रहेंगे लाइफ टाइम, वो खुद से काफ़ी कुछ करने लग जाएंगे और कर सकते हैं। ठीक है, तो अब अगर ऐसी इम्प्रूवमेंट होगी तो ओवरऑल नेशन की इम्प्रूवमेंट होगी, क्योंकि अगर बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट हुआ लोगों की खुद की नॉलेज से, तो जो लोग अर्बन एरियाज में रह रहे हैं वो भी कोशिश करेंगे कि चलो हम चलते हैं, वहाँ पे अपॉर्चुनिटी है। ठीक है, तो इससे ओवरऑल नेशन पे बहुत फर्क पड़ता है। वोकेशनल एजुकेशन का पोटेंशियल है हेल्प करना हमें एक डेवलपमेंट की तरफ मूव करने में। हम अगर इतने स्किल्ड हो गए, इक्विप्ड हो गए स्किल्स के साथ, तो फाइनली हम लोग according to you know situation ऐसे काम कर पाएंगे कि हमें फ़ायदा हो। Now country का जो एजुकेशन सिस्टम है उसको जॉब ओरिएंटेशन टाइप बनाना ज़रूरी है और ऐसा वर्क एक्सपीरियंस लोगों को हो, ऐसे स्किल्स डेवलप हो उनके जो उनको हेल्प करे खुद से काम करने में। ऐसा नहीं कि जॉब ही ढूंढे जा रहे हैं। सपोज एक नॉर्मल एग्जाम्पल है, किसी पर्सन को बहुत अच्छा खाना बनाना आता है, ठीक है, या कोई एक पर्सन है जो किसी कोई ऐसी काम मतलब बनाता है, कोई ऐसी फाइल बनाता है जो मतलब बहुत ही अच्छा स्किल है, तो वो उसको परेशान नहीं होना पड़ रहा, वो खुद से अपने आप में इतना सेल्फ सफिशिएंट हो चुका है कि वो अब काम कर पा रहा है। तो हमें एजुकेशन में ऐसे स्किल्स, ऐसी चीज़ें लाने की ज़रूरत है कि लोगों को फ़ायदा हो। ये नहीं कि बस पढ़ लिया और भूल गए और पास हो गए, नहीं। It is high time that we make our secondary education really important so that there is a large majority of our students which are prepared for different walks of life. मैं कॉमन एग्जाम्पल देती हूँ, B.Ed है। B.Ed में हम करने के बाद हम समझ पाते हैं कि बच्चों को कैसे डील करना है, किस तरह से बच्चों के साथ you know हमें किस चीज़ का ध्यान रखना है, किस तरह से पढ़ाना है। बहुत सारी चीज़ें हम छोटे-छोटे स्किल्स सीखते हैं। तो हमारे कोर्स में हम ये करने के बाद सीख पा रहे हैं और हम अप्लाई कर सकते हैं जॉब के लिए। So this is one of the thing जहाँ पे हमारा जो कोर्स है वो थोड़ा सा हमारे स्किल्स को अपग्रेड कर रहा है। ठीक है, ऑब्वियसली प्रैक्टिस के साथ बेटर होता है, बट फिर भी ये एक एग्जाम्पल है। Now merits क्या होते हैं वोकेशनलाइजेशन के, क्या बेनिफिट्स होंगे, मेरिट्स मतलब क्या पॉजिटिव पॉइंट्स रहेंगे। पहली बात तो इंडिविजुअल्स को जॉब के लिए प्रिपेयर करता है, ठीक है, इंसान को पता चलता है खुद का पोटेंशियल एंड वो इंडिविजुअल को प्रिपेयर करता है वेरियस जॉब्स एंड अपॉर्चुनिटीज के लिए। ठीक है, this is one of the important thing. Now employment opportunities, education केवल जॉब्स प्रोड्यूस नहीं करता बल्कि एक इंडिविजुअल के लिए आसान बनाता है कि वो खुद से जॉब ढूंढ पाए, सेल्फ एम्प्लॉयड हो पाए एंड वो एक प्रोडक्टिव एक्टिविटी स्टार्ट कर पाए या सर्विस स्टार्ट कर पाए जिसमें उसको लगे कि ज़रूरत है, यानी कम्युनिटी में इस चीज़ की ज़रूरत है तो मैं ये काम शुरू करता हूँ।
ठीक है, ब्रॉडनिंग ऑफ होराइजन। अच्छा देखो, एक पर्सन है जिसको नॉलेज है अपने स्किल्स के बारे में, वो काफ़ी श्योर है, वो ना ऐसे पर्सन से जिसके पास स्किल्स नहीं है, जिसने वोकेशनल मतलब बहुत ज़्यादा स्टडी नहीं करी है, वो ज़्यादा अच्छे से इन डेप्थ समझ सकता है कि क्या आज की रिक्वायरमेंट है। इस पर्सन को तो केवल बुकिश पता होगा, इतना नहीं पता होगा, उसने इतना एक्सपीरियंस नहीं लिया, बट इसने अपने कोर्स में ही इतना नॉलेज ले ली, उसके जो जब वोकेशनलाइजेशन हुआ तो उसको खुद इतनी नॉलेज हो गई कि वो आसपास के करंट सिनेरियो को, ट्रेंड को समझ पाएगा। ठीक है, सो ये एक चीज़ हुई। Now better utilization of the material resources of the country, जो भी आपके रिसोर्सेज है आप उनको अच्छे से यूज कर पाओगे। एक वोकेशनलाइजेशन से क्या होता है ना, हर चीज़ जो अवेलेबल है, जो यूज़ नहीं हो रही है, हम उसको बेटर वे में यूज़ कर सकते हैं। Lack of trained technical know how our resources have remained unutilized, sorry this is the spelling mistake, ये अनयूटिलाइज्ड होगा। तो अगर लोगों, क्योंकि because इतने ट्रेन टेक्निकल्स नहीं है तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो यूज़ हो सकती थी बट नहीं हो पाई। जैसे एक सिंपल सी बात है, रूरल एरियाज में बहुत सारे स्कोप होते हैं, बट because लोगों को इतनी नॉलेज नहीं है, वो बिल्कुल उसी जगह पे रह रहे हैं और जो शहर के लोग हैं वो वहाँ जाना नहीं चाह रहे, तो लोग इतना ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे ऑप्शन जो वो एक्चुअली में कर सकते हैं। तो ये चीज़ एक नेगेटिव पॉइंट होता है। अगर आप वोके, अगर मतलब आप पॉजिटिवली उसको कन्वर्ट कर सकते हो अगर आप एजुकेशन को वोकेशनलाइज कर दो, और इससे सूटेबल अपॉर्चुनिटीज भी मिलती हैं टाइम टू टाइम। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। अच्छा, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। मैंने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल दे दिए कि अगर एक पर्सन Vocationalisation Education के बाद काम करता है तो ओवरऑल जो पूरा कंट्री है, जो ओवरऑल हमारा प्रोग्रेस है वो ज़्यादा अच्छी होगी। ठीक है, कई जॉब में और कई डिपार्टमेंट्स में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। किसकी वजह से? अगर आप वोकेशनलाइजेशन पे आते हो। Now present status में हमारा जो कंट्री में ऑफर किया जाता है, पॉलिटेक्निक्स आपने सुना होगा, इनमें ऑफर होता है। इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं जो इंडस्ट्री के लिए लोगों को ट्रेन करते हैं, उसमें it's vocationalisation of education. कई स्पेशलाइज इंस्टीट्यूशन है जैसे कि technical art and craft school, agriculture school, forestry school, nurse, nursing schools, जो बेसिकली लोगों को प्रिपेयर करते हैं for the job. And vocational education at plus two level within the school system, ये है, but it need to be worked upon, इस पे ज़रूरत है काम करने की। Now problems क्या क्या हो जाती हैं। कई बार ऐसे कोर्स पढ़ाए जाते हैं जिसका कोई सर पैर मैच नहीं कर रहा फ्यूचर रिक्वायरमेंट के साथ, कि एक्चुअली में लेबर मार्केट में क्या ज़रूरत है और जो पढ़ाया जा रहा है कई बार वो मैच नहीं करते। ठीक है, कई बार जो इमर्जिंग एरियाज हैं जिसमें काफ़ी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं उस पर ध्यान नहीं दिया जाता है, बाकी चीज़ों पे ध्यान देके उनको इग्नोर कर दिया जाता है। Inadequate syllabus being followed in school and use of old and useless equipment, यानी कि इनएडिक्वेट सिलेबस फॉलो किया जाता है स्कूल्स के अंदर। मतलब ऐसे बोला जाता है कि भाई आप लोग, अ, मतलब ये करो, इतना करो, बट कोई फ़ायदा नहीं होता उसका फाइनली। एंड कई बार लेबोरेटरीज वगैरह में बेकार इक्विपमेंट जो ख़राब हो चुके हैं, पुराने हैं, गलत रीडिंग दे रहे हैं, ऐसी चीज़ों को यूज़ किया जाता है।
Inadequate practical training skills acquired by the student which are not useful in practical life. कई बार लोग ऐसे स्किल्स डेवलप कर लेते हैं जो एक्चुअली में प्रैक्टिकल लाइफ में उनके लिए काम के नहीं होते हैं। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज काफ़ी कम हो जाती हैं ऐसे केस में। तो ये सारी चीज़ें हैं जो प्रॉब्लम फेस होती हैं इस फील्ड में वोकेशनलाइजेशन की कमी से, और अगर करवा भी रहे हैं तो उसमें भी जो प्रॉब्लम्स हैं वो इससे रिलेटेड है। So I think that is it. अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल पे playlist बनी हुई है हर टॉपिक की, B.Ed की, M.Ed की, आप उसको चेक कर सकते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है, सारी playlist के लिंक दे रखे हैं, उसको ज़रूर चेक कीजिएगा। और आपको एक परसेंट भी फायदा हुआ हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much, have a nice day, I will see you next time in the next video.